दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों प्रीवियस ईयर्स पेपर्स रिवीजन के अंतर्गत आज की वीडियो में प्रस्तुत है यूजीसी नेट परीक्षा जून 2012 का राजनीति विज्ञान का द्वितीय प्रश्न पत्र। इसमें हम कुल 50 प्रश्नों को सॉल्व करेंगे जो आगामी यूजीसी नेट परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी और महत्वपूर्ण है। दोस्तों आप इसका पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। यूजीसी नेट परीक्षा राजनीति विज्ञान जून 2012 का प्रश्न पत्र का व्याख्यात्मक और विश्लेषणात्मक हल। दोस्तों आज का ये जो वीडियो है इसमें पहले खंड है राजनीतिक सिद्धांत और विचार। इसका पहला प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न है, कौन सी पुस्तक कार्ल मार्क्स ने नहीं लिखी है? दोस्तों आपके ऑप्शन हैं German ideology, critique of the Gotha programme, Paris manuscript, science of logic. तो दोस्तों जो कार्ल मार्क्स की कृतियां हैं, आपने पढ़ा है कि कार्ल मार्क्स द्वारा जो रचनाएं हैं वो German ideology, critique of the Gotha programme, Das Kapital, Paris manuscript और द पावर्टी ऑफ फिलासफी हैं। लेकिन साइंस ऑफ लॉजिक जो है ये मार्क्स के द्वारा नहीं लिखी गई है। तो सही उत्तर आपका हो जाएगा साइंस ऑफ लॉजिक, ये कार्ल मार्क्स द्वारा नहीं लिखी गई है। अगला प्रश्न है, एक कथन है, व्यक्ति अपने ऊपर अपनी देह और दिमाग पर संप्रभ होता है। व्यक्ति अपने ऊपर अपनी देह और दिमाग पर संप्रभ होता है, ये कथन है दोस्तों जे एस मिल का। जे एस मिल यानी जॉन स्टुअर्ट मिल कहता है कि व्यक्ति अपने ऊपर अपनी देह और दिमाग पर संप्रभ होता था और होता है। चूँकि मिल स्वतंत्रता का महान और घोर समर्थक है, इसलिए उसने ये कथन कहा है। अगला प्रश्न है, अरस्तु की उपेक्षा करने वाला पहला आधुनिक राजनीतिक विचारक कौन है? ऑप्शन है आपके मैकियावेली, बोदा, हाब्स और लॉक। तो दोस्तों अरस्तु की उपेक्षा करने वाला पहला राजनीतिक विचारक है मैकियावेली। सही उत्तर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, सूची एक का सूची दो से सुमेलन कराना है। इसमें देखिए सर्वहारा वर्ग की तानाशाही, सर्वहारा वर्ग की तानाशाही का विचार जो है वो कार्ल मार्क्स का है। इसके अलावा कम्युनिस्ट पार्टी की जो धारणा है वो लेनिन ने दिया। हेजमनी या प्राधान्य का सिद्धांत ग्राम्सी द्वारा दिया गया था और बहुकेंद्रिता का सिद्धांत टोग्लियाटी द्वारा। तो इस आधार पर आप सही मिलान कर सकते हैं। अगला प्रश्न, सूची एक का सूची दो से सुमेलन कराना है। तो आइए देखते हैं सही सुमेलन इस प्रकार से होगा। बीसवीं शताब्दी जैकोबिन जैकोबिनिज्म। तो ये है एम एन राय का विचार है। बीसवीं शताब्दी में जैकोबिनिज्म का सिद्धांत एम एन राय का है। स्वैच्छिक निर्धनता, दोस्तों स्वैच्छिक निर्धनता महात्मा गांधी का है कि हमें केवल उतना ही धन रखना चाहिए जो हमारे लिए आवश्यक हो और दूसरे धन पे अन्य लोगों का अधिकार होता है, इसलिए हमें धन के अत्यधिक संग्रह से बचना चाहिए। इसके अलावा मैंने हिंदू के रूप में जन्म लिया परंतु उस रूप में मरूंगा नहीं, ये भीमराव अंबेडकर का कथन है। और विकास का एकीकृत सिद्धांत महर्षि अरविंद का है। तो सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न देखते हैं, गांधी जी ने अपनी व्याख्या की है। तो दोस्तों गांधी जी के जो सिद्धांत है वो कौन सा सिद्धांत रहा है उसके बारे में जानते हैं। ऑप्शन है आपके उदारवादी के रूप में, समाजवादी के रूप में, सामाजिक लोकतांत्रिक के रूप में और दार्शनिक अराजकतावादी के रूप में। तो सही उत्तर है गांधी जी ने अपनी व्याख्या दार्शनिक अराजकतावादी के रूप में की है। गांधी जी बहुलवादियों और अराजकतावादियों की भांति राज्य जैसी निरंकुश संप्रभुता के विरोधी थे। उनके अनुसार प्रत्येक व्यक्ति का जो मुख्य कर्तव्य है वो आंख मूंद कर राज्य का पालन करना नहीं है और गांधी जी अराजकतावादियों की भांति राज्य विहीन समाज की स्थापना करना चाहते थे। उनका कहना था कि राज्य जो है वो बलपूर्वक लोगों पर शासन करता है, जो कि नैतिकता के विरुद्ध है। अगला प्रश्न है, परस्पर व्यापी मतैक्य के सिद्धांत की वकालत किसने की थी? ऑप्शन है आपके बर्लिन, बेरी, नाजिक और राल्स। तो सही उत्तर है जॉन राल्स ने परस्पर व्यापी मतैक्य के सिद्धांत की वकालत की थी। अगला प्रश्न है, दिए गए कूट के आधार पर सही उत्तर की जो है वो सही उत्तर खोजना है। कथन कारण से संबंधित है। कथन है अंबेडकर दबे वर्ग यानी डिप्रेस्ड क्लास को अलग निर्वाचक मानने के पक्षधर थे, तो ये आपका सही है और वे गांधी से सहमत थे, तो ए सही है लेकिन आर गलत है, तो ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। अब आइए देखते हैं कंपैरेटिव पॉलिटिक्स से संबंधित प्रश्न। तो ये है निम्नांकित में से किसने सामान्य व्यवस्था सिद्धांत की अवधारणा को सबसे पहले विकसित किया था? ऑप्शन है लुडविग वान वर्टालानफी, कॉलिन चेरी, रॉबर्ट के मर्टन और टालकोट पार्सन। तो सबसे पहले व्यवस्था सिद्धांत की अवधारणा को प्रतिपादित किया था दोस्तों लुडविग वान वार्टालाम्फी। सामान्य व्यवस्था सिद्धांत की अवधारणा का सबसे पहले विकास लुडविग वान वार्टालान्फी ने किया था। अगला प्रश्न है, संरचनात्मक प्रकार्यवाद को पद्धति के रूप में किसकी राजनीति का अध्ययन करने के लिए विकसित किया गया? ऑप्शन है आपके उन्नत पूंजीवाद का, विकसित समाजवाद का और देखिए आधुनिक सर्वाधिकारवाद का और विकासशील देशों की राजनीति का। तो संरचनात्मक प्रकार्यवाद जो था उसको पद्धति के रूप में विकासशील देशों की राजनीति का अध्ययन करने के लिए विकसित किया गया था। सही उत्तर आपका ऑप्शन डी है। दोस्तों C Wright Mills, C Wright Mills की पुस्तक है the power elite. C Wright Mills एक अभिजनवादी विचारक हैं। प्रश्न है कि सी राइट मिल्स की पुस्तक the power elite किसकी समकालीन राजनीति का अध्ययन है? चीन, United States of America, Soviet Union और ग्रेट ब्रिटेन। तो सही उत्तर है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के राजनीति के बारे में सी राइट मिल्स की पुस्तक द पावर एलिट में वर्णन किया गया है। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में से किसने इंग्लैंड के अपने अध्ययन के आधार पर राजनीतिक विकास के संकट की पहचान की है? तो सही उत्तर है दोस्तों लुसियन पाई। लुसियन पाई ने इंग्लैंड के अपने अध्ययन के आधार पर राजनीतिक विकास के संकटों की पहचान की है। अगला प्रश्न है, कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? दोस्तों ये चार ऑप्शन दिए गए हैं और उनके चार लेखक और उनकी पुस्तकें दी गई हैं, कौन सी सही सुमेलित नहीं है? तो देखिए सी राइट मिल्स की पुस्तक है द पावर एलिट, ये सही है। टीबी बॉटोमोर की पुस्तक है एलिट्स एंड सोसाइटी, ये भी सही है। पैरेटो की पुस्तक है द रूलिंग क्लास, दोस्तों ये गलत है, पैरेटो नहीं जबकि मोस्का की पुस्तक है द रूलिंग क्लास। और आर्टेगा बाई गैसेट, तो ये the revolt of the masses, Ortega y Gasset की पुस्तक है the revolt of the masses, ये सही है। तो इसलिए ऑप्शन सी आपका सही उत्तर होगा। पैरेटो की पुस्तक द रूलिंग क्लास नहीं है, बल्कि पैरेटो ने, अ, पैर, मोस्का की पुस्तक है द रूलिंग क्लास. अगला प्रश्न है, अधिकारीगण एक दूसरे के लिए कार्य का सृजन करते हैं, यह नियम किसने प्रतिपादित किया था? तो सही उत्तर है एन पार्किंसन। एन पार्किंसन ने प्रतिपादित किया था कि अधिकारीगण एक दूसरे के लिए कार्य का सृजन करते हैं। अगला प्रश्न है, कौन सा युग्म सही नहीं है? यूएसए दोहरी नागरिकता, ये सही है आपका। भारत विधि द्वारा स्थापित क्रियाविधि, ये भी सही है। ऑस्ट्रेलिया सरकार का एकात्मक स्वरूप, तो दोस्तों ये सही नहीं है, ऑस्ट्रेलिया में सरकार के संघात्मक स्वरूप को अपनाया गया है। और स्विट्जरलैंड बहुल कार्यपालिका, तो ये सही है। और सभी ऑप्शन सही हैं, लेकिन सी ऑप्शन जो ऑस्ट्रेलिया है सरकार का एकात्मक स्वरूप दिया गया है, ये सही नहीं है। अगला प्रश्न है, अल्पतंत्र का लौह नियम। दोस्तों मिचेल्स, रॉबर्ट मिचेल्स द्वारा अल्पतंत्र का लौह नियम किसके अध्ययन के आधार पर सृजित किया गया था?
तो अल्पतंत्र का लौह नियम जो है वो जर्मन सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी के अध्ययन द्वारा सृजित किया गया था। अगला प्रश्न है, मॉन्टेस्क्यू की सत्ता की पृथकता का सिद्धांत या सत्ता के पृथक्करण का सिद्धांत मुख्य रूप से किस पर बल देता है? ऑप्शन है जवाबदेहिता, कुशलता, पारदर्शिता और स्वतंत्रता। तो सही उत्तर है ऑप्शन डी, स्वतंत्रता पर बल देता है मॉन्टेस्क्यू का सत्ता के पृथक्करण संबंधी सिद्धांत। अगला प्रश्न कथन कारण से संबंधित है। कथन है राष्ट्रपति शासन केवल संयुक्त राज्य अमेरिका में सफल है, सही है। कारण है कि संयुक्त राज्य अमेरिका एकमात्र राज्य है जहां लघु विरोधाभास राष्ट्रपति व्यवस्था की सफलता को सुनिश्चित करती है। तो दोस्तों ए और आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या भी करता है। अगला प्रश्न है, नौकरशाही या ब्यूरोक्रेसी शब्द का जो है सबसे पहले प्रयोग किसने किया या किसने रचना की थी? तो आपको मैंने एक बार और पहले ये प्रश्न पूछ चुका है। इस नौकरशाही शब्द सबसे पहले जो है विंसेंट डी गोर्ने द्वारा प्रतिपादित किया गया था और मैक्स वेबर ने नौकरशाही तंत्र की सबसे पहले विशद और वैज्ञानिक रूप से व्याख्या की थी। तो नौकरशाही शब्द की रचना विंसेंट डी गोर्ने द्वारा की गई थी, जबकि नौकरशाही के सिद्धांत वो है मैक्स वेबर द्वारा दिए गए थे। अगला प्रश्न है, समाजों के बारे में रिक्स के परिप्रेक्ष्य के संबंध में सही क्या है? तो रिक्स के जो है परिप्रेक्ष्य में सही नहीं है, ये है विवर्तनीय समाजों में आरोप्य मूल्य पाए जाते हैं, ये सही नहीं है, जबकि एकीकृत समाज पारस्परिक है, विकसित समाज विवर्तनीय समाज है और पारस्परिक समाज के आरोप्य मूल्य होते हैं, ये कथन सही है। अगला प्रश्न है, संचार के अनौपचारिक चैनल को किस नाम से जाना जाता है? तो ये भी प्रश्न दोहराया है, ग्रेप वाइन या अंगूरी लता संचार कहा जाता है संचार के अनौपचारिक चैनल को। अब आइए देखते हैं भारतीय शासन और राजनीति से संबंधित प्रश्न। रजनी कोठारी की पॉलिटिक्स इन इंडिया नामक पुस्तक किस पद्धति के आधार पर लिखी गई है? तो दोस्तों रजनी कोठारी की पुस्तक पॉलिटिक्स इन इंडिया जो है वो संरचनात्मक प्रकार्यवाद पर लिखी गई है। अगला प्रश्न, हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन के साथ कौन संबंधित नहीं था? ऑप्शन है आपके चंद्रशेखर आजाद, जोगेश चंद्र चटर्जी, अरविंद घोष और भगत सिंह। तो इसमें ऑप्शन सी आपका सही है, चंद्रशेखर आजाद, जोगेश चंद्र चटर्जी और भगत सिंह जो थे ये हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन से जुड़े थे, जबकि अरविंद घोष इससे संबंधित नहीं थे। अगला प्रश्न है, इंडियन नेशनल कांग्रेस को संविधान किसने दिया और उसे जनसमूह यानी मास और संवर्ग यानी काडर दल बनाया? तो इसमें ऑप्शन है तिलक, गोखले, मोतीलाल नेहरू और गांधी। तो सही उत्तर है महात्मा गांधी। दोस्तों महात्मा गांधी ने सबसे पहले भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को संविधान दिया और उसे जनसमूह और काडर दल बनाया। अगला प्रश्न है, अंतर्राज्य परिषद की स्थापना कौन करता है? तो अंतर्राज्य परिषद अनुच्छेद दो सौ तिरसठ के अंतर्गत इसकी स्थापना भारत के राष्ट्रपति द्वारा की जाती है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, किस राज्य की विधानसभाएं राज्य की राजधानी को छोड़कर अन्य स्थान पर भी बैठक करती हैं? तो ये है जम्मू कश्मीर और महाराष्ट्र। भारतीय संविधान का कौन सा संशोधन मंत्रियों की संख्या को सीमित करता है? बहुत ही महत्वपूर्ण है, इक्यावनवा इक्यानवेवां संशोधन है दोस्तों, नाइन्टी फर्स्ट संशोधन है, जिसके अंतर्गत केंद्रीय मंत्रिपरिषद में प्रधानमंत्री समेत जो मंत्रियों की अधिकतम संख्या है लोकसभा के सदस्यों के कुल संख्या के पंद्रह प्रतिशत से अधिक नहीं हो सकती है। तो भारतीय संविधान का इक्यानवेवां संशोधन जो है वो मंत्रियों की संख्या को सीमित करता है। अगला प्रश्न है, कौन सी समिति भारत में पंचायती राज से संबंधित नहीं है? ऑप्शन है आपके सादिक अली समिति, दिनेश गोस्वामी समिति, एल एम सिंघवी समिति और पी के थुंगन समिति। तो दोस्तों भारत में पंचायती राज से संबंधित जो समिति है वो नहीं है, वो है दिनेश गोस्वामी समिति। ये चुनाव सुधार से संबंधित है, जबकि अन्य समितियां जैसे सादिक अली, एल एम सिंघवी और पी के थुंगन समिति ये पंचायती राज से संबंधित हैं। अगला प्रश्न है, भारत में कुछ उप प्रधानमंत्रियों के नियुक्त होने का सही क्रम बताना है। उप प्रधानमंत्रियों के नाम हैं सरदार वल्लभ भाई पटेल, चौधरी देवीलाल, चौधरी चरण सिंह और मोरारजी देसाई। तो सबसे पहले भारत के पहले उप प्रधानमंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल रहे, उसके बाद मोरारजी देसाई को उप प्रधानमंत्री बनाया गया, फिर चौधरी चरण सिंह और सबसे अंत में चौधरी देवीलाल। अगला प्रश्न है, भारत की संविधान सभा के अंदर निम्नलिखित में से कौन अल्पतंत्र समूह था? तो अल्पतंत्र जो समूह था वो था नेहरू, पटेल और प्रसाद तथा अबुल कलाम आज़ाद। नेहरू, पटेल, प्रसाद और आज़ाद ये संविधान सभा के अंदर अल्पतंत्र समूह था। अगला प्रश्न है, भारतीय अर्थव्यवस्था को बैलगाड़ी पूंजीवाद के रूप में किसने परिभाषित किया? Lloyd and Susan Rudolph. Rudolph दंपति ने भारतीय अर्थव्यवस्था को बैलगाड़ी पूंजीवाद के रूप में जो है वो संबोधित किया या परिभाषित किया था। अगला प्रश्न है, लोक लेखा समिति के कितने सदस्य होते हैं? सही उत्तर पर चिन्ह लगाइए। तो दोस्तों लोक लेखा समिति या पब्लिक अकाउंट कमेटी जो होती है उसमें लोकसभा के पंद्रह और राज्यसभा के सात सदस्य, कुल मिलाकर बाईस सदस्य होते हैं। अगला प्रश्न है, संविधान का कौन सा अनुच्छेद संसद को अखिल भारतीय सेवाओं के स्थापना की शक्ति देता है? ये है अनुच्छेद तीन सौ बारह। ये संसद को अखिल भारतीय सेवाओं की स्थापना की शक्ति प्रदान करता है। अगला प्रश्न लोक प्रशासन से संबंधित है। कथन कारण से संबंधित प्रश्न देखते हैं। सूचना प्रौद्योगिकी ने स्टाफ एजेंसी को अपरिहार्य बना दिया है, ये कथन है तो ये सही है। और कारण में दे रहे हैं कि स्टाफ एजेंसी लाइन एजेंसी को निर्णय लेने में सहायता करती है। तो दोनों ही कथन सही हैं, लेकिन आर जो है यानी कारण कथन की सही व्याख्या नहीं करता है, लेकिन दोनों कथन सही हैं।
अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय, राज्य और स्थानीय स्थानीय सरकार की जो कार्यकारी शाखाएं होती हैं उनकी गतिविधियों के रूप में लोक प्रशासन की व्याख्या किसने की थी? तो सही उत्तर है दोस्तों हर्बर्ट साइमन ने राष्ट्रीय, राज्य और स्थानीय स्तर की कार्यकारी शाखाओं की गतिविधियों के रूप में लोक प्रशासन की व्याख्या की थी। अगला प्रश्न देखते हैं, नियंत्रण के क्षेत्र। नियंत्रण के क्षेत्र के रूप के नाम से जाना जाता है, तो नियंत्रण के क्षेत्र को किस और नाम से जाना जाता है? ऑप्शन है the repair boss, the gang boss, military type of foreman और बिजनेस फ्रंट लाइन। तो सही उत्तर है दोस्तों मिलिट्री टाइप ऑफ फोरमैन जो है वो नियंत्रण के विस्तार क्षेत्र को इस नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न है, स्टाफ एजेंसी का सही कार्य कौन सा है? तो सही कार्य है मुख्य कार्यपालक को परामर्श देना, ये स्टाफ एजेंसी का सबसे महत्वपूर्ण कार्य है। दोस्तों स्टाफ इकाइयाँ जो हैं लाइन को योजना बनाने में सहायता देती हैं, परामर्श देती हैं और तथ्यान्वेषण के साथ हर प्रकार से मदद भी पहुंचाती हैं। अगला प्रश्न है, विचारकों को अवधारणा के साथ सुमेलित करना है। तो सही सुमेलन है वो इस प्रकार से है, एफ डब्ल्यू टेलर ये प्रोत्साहन प्रणाली है, एफ डब्ल्यू टेलर का संबंध प्रोत्साहन प्रणाली से है। चेस्टर बर्नार्ड का संबंध स्वीकृति का क्षेत्र से है। हेनरी फेयोल जो हैं इनका संबंध श्रेणी या स्केलर पद्धति से है और फ्रेडरिक हर्जबर्ग ये असंतोषकारी अवधारणा से संबंधित हैं। तो सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, किसने कहा है कि बजट कीमत की नत्थियों के साथ लक्ष्यों का क्रम है? कथन है कि बजट कीमत की नत्थियों के साथ लक्ष्यों का क्रम है। सही उत्तर है बिल्डावस्की। बिल्डावस्की ने कहा था कि बजट जो होता है कीमत की नत्थियों के साथ लक्ष्यों का क्रम होता है। अंतर्राष्ट्रीय संबंध में जो प्रश्न है, पहला प्रश्न है कि आतंकवाद पर युद्ध की घोषणा करते हुए अमेरिका ने बलपूर्वक कहा कि जो राज्य अमेरिका के साथ नहीं वो इसके विरोध में है। ये आपका कथन है, ये सही है। कारण में कि आतंकवाद पर युद्ध की स्थिति में अमेरिका ने राज्यों को तटस्थ रहने की स्वतंत्रता नहीं दिया है। तो ये ए और आर दोनों सही हैं और कारण आर जो है वो कथन ए की सही व्याख्या करता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से क्या ब्रेटन वुड्स सम्मेलन के परिणाम स्वरूप हुआ था? संयुक्त राष्ट्र संघ, राष्ट्र संघ, आणविक प्रसार रोकने के लिए संस्थान और विश्व बैंक तथा अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष। तो दोस्तों ब्रेटन वुड्स सम्मेलनों के द्वारा विश्व बैंक और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ की स्थापना हुई थी। इसीलिए विश्व बैंक और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष को ब्रेटन वुड्स संस्थाएं भी कहा जाता है।
अगला प्रश्न है, हैंस जे मार्गेंथाउ के यथार्थवाद की मूलभूत सिद्धांत में से कौन सा सही नहीं है? तो पहला है, राजनीति की जड़ें मानव प्रकृति में जमी हैं, ये सही कथन है। इसके अलावा राजनीति स्वचालित होती है, ये भी सही है। राष्ट्रीय हित की व्याख्या सत्ता के संबंध में की जाती है, सही है। और राजनीति सार्वभौमिक नैतिक मूल्यों द्वारा शासित होती है, ये आपका गलत है। तो ये डी ऑप्शन हो जाएगा आपका सही उत्तर। लेकिन जो मार्गेंथाउ का मानना है कि राजनीति जो सार्वभौमिक नैतिक मूल्यों के द्वारा शासित नहीं होती है, नैतिक व्यक्तिगत नैतिकता अलग होती है और सार्वभौमिक नैतिकता अलग होती है। अगला प्रश्न है, मार्शल प्लान किसके लिए थी? सही उत्तर है दोस्तों, मार्शल प्लान जो है वो पश्चिमी यूरोपियन अर्थव्यवस्थाओं को आर्थिक विकास और उनके पुनर्निर्माण के लिए प्रारंभ किया गया था। और मार्शल योजना 1947 में यूरोपियन रिकवरी प्रोग्राम अमेरिका के द्वारा प्रारंभ किया गया था। इसमें यूरोप की युद्ध पीड़ित अर्थव्यवस्थाओं के पुनर्निर्माण और सहायता की बात कही गई थी। अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में रूस को अस्थायी सदस्यता उसकी किस योग्यता के आधार पर दी गई थी? तो सही उत्तर है दोस्तों, पूर्व सोवियत यूनियन के उत्तराधिकारी राज्य के रूप में संयुक्त राष्ट्र सिक्योरिटी काउंसिल में रूस को अस्थायी सदस्यता दी गई थी। अगला प्रश्न है, केनेथ वाल्ट्ज के नौ यथार्थवाद यानी नियो रियलिज्म के मुख्य तर्क क्या है? तो दोस्तों, केनेथ वाल्ट्ज द्वारा जो प्रतिपादित नौ यथार्थवाद है उसका मुख्य तर्क ये है कि संरचनाएं जो होती हैं, स्ट्रक्चर्स, वो कर्ता की अपेक्षा ज़्यादा महत्वपूर्ण होती हैं। तो ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अपने पड़ोसी देशों के प्रति भारत की नीति का अपारस्परिकता सिद्धांत किस बात का विचार करता है? तो पड़ोसी देशों के प्रति नायकत्व की योजना, पड़ोसी देशों के साथ पारस्परिकता के बिना संबंधों को सुधारने का प्रयास, दक्षिण एशियाई संदर्भ में गुटनिरपेक्ष नीति का रुख और पड़ोसी देशों को अनुशासित करना। तो सही उत्तर है ऑप्शन बी, पड़ोसी देशों के साथ पारस्पर पारस्परिकता के बिना संबंधों को सुधारने का प्रयास। अगला प्रश्न है, कुछ घटनाएं दी गई हैं, उनका सही क्रम आपको बताना है। भारत रूस मैत्री संधि, पोखरण में भारत का प्रथम आणविक परीक्षण, क्यूबा में मिसाइल संकट और भारत के संरचनात्मक समायोजन कार्यक्रम को अपनाया जाना। तो सही क्रम है, सबसे पहले क्यूबा मिसाइल संकट हुई थी जो कि उन्नीस सौ बासठ में, याद कर लीजिएगा। भारत रूस मैत्री संधि 1971 में हस्ताक्षरित की गई थी। पोखरण में भारत का पहला परमाणु परीक्षण उन्नीस सौ उन्नीस सौ चौहत्तर में प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी के शासनकाल में हुआ था। और चौथे स्थान पर आएगा आपका भारत के संरचनात्मक समायोजन कार्यक्रम को अपनाया जाना।
अगला प्रश्न कथन कारण से संबंधित है। कथन है, विश्व व्यापार संगठन यानी डब्ल्यूटीओ पैरवी करता है कि मुक्त व्यापार या फ्री ट्रेड सबके लिए समृद्धता लाता है, इसलिए इसे बढ़ावा दिया जाना चाहिए। कारण में व्यापार की प्रणाली के जरिए देशों का वैश्विक अर्थव्यवस्था के साथ एकीकरण उन्हें वस्तुओं को बाहर निर्यात करने और अपने ज़रूरत की वस्तुओं का आयात करने में सहायता करता है। तो इसमें दोस्तों कथन और कारण दोनों सही हैं और कारण कथन की सही व्याख्या भी करता है। अगला प्रश्न देखते हैं, सन 2007 में नई दिल्ली में चौदहवां शिखर सम्मेलन सार्क का आयोजित किया गया था। इसमें किस बात पर जोर दिया गया था? तो अंतः क्षेत्रीय संयोजन सुधारने पर बल दिया गया था दिल्ली में आयोजित चौदहवें दक्षेस या सार्क शिखर सम्मेलन में। इस वीडियो का आखिरी और पचासवां प्रश्न है दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र संघ की सामूहिक सुरक्षा यानी कलेक्टिव सिक्योरिटी व्यवस्था किस सिद्धांत पर आधारित है? तो सामूहिक सुरक्षा व्यवस्था का जो सिद्धांत है वो ये होता है कि सभी एक के लिए और एक सभी के लिए, यानी ये सामूहिक सुरक्षा व्यवस्था ये मानता है कि यदि किसी एक राष्ट्र पर आक्रमण होगा तो सभी राष्ट्र उसका मुकाबला करेंगे और किसी एक राष्ट्र पर किया गया आक्रमण सभी राष्ट्रों पर किया गया आक्रमण समझा जाएगा। तो ये था दोस्तों आज का वीडियो। इसमें आपने देखा जून 2012 का यूजीसी नेट राजनीति विज्ञान का प्रश्न पत्र, और ये जो हल है ये सॉल्व कर रहे हैं हम प्रश्न, ये आगामी यूजीसी नेट परीक्षा के लिए आपके बहुत ही फायदेमंद होगा। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।